आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के शेयर के बारे में। तो देखिए ओएफएस के बाद जिस तरीके से शेयर ने फिर से तेज़ी दिखाई है वो दोस्तों काबिल तारीफ़ है। और यहाँ पे देखिए शेयर ने आपको फ्राइडे को 70.15 पे क्लोजिंग दी है, 2.95 रुपीज़ शेयर बढ़ा है, 4.39% शेयर में आपको देखिए अपमूव देखने को मिला है। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरी बात करेंगे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऊपर, क्या यहाँ से आपको और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है कि शेयर में ऊपर से गिरावट आएगी, तो आपको इस वीडियो में दोस्तों पूरा बताऊंगा मैं, तो आप वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो देखिए ओएफएस का शानदार रिस्पांस मिलने के बाद देखिए शेयर ने जिस तरीके से छलांग लगाई आपको फ्राइडे के सेशन में, और शेयर ने जिस तरीके से फिर से आपको देखिए भागना चालू किया और सत्तर रुपये के ऊपर क्लोजिंग दे दी। नोट करिएगा, सत्तर रुपये के ऊपर क्लोजिंग देने में शेयर कामयाब हुआ है। और यहाँ से देखिए शेयर का जो चार्ट आप देखेंगे, एक बड़ी गिरावट के बाद बड़ी तेज़ी दिखाई देगी। सबसे बड़ी पहली बात कि यहाँ पे शेयर गैप अप खुला और उसके बाद देखिए उसके बाद लगातार आप देखेंगे शेयर के अंदर कहीं भी नेगेटिव फॉल देखने को नहीं मिला। और जो आखिरी में आपको फॉल देखने को मिला शेयर में वो just because of the market के कारण था। आप देखेंगे जिस तरीके से मार्केट में आपको एक प्रेशर देखने को मिलता मिला है उसके कारण यहाँ पे देखिए शेयर में आपको थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला। बट शेयर ने जो अपना इंटरडे हाई बनाया दोस्तों वो था 72.20 का। और यहाँ से सेल में हमें लगता है कि जो रैली है, जो तेज़ी है, वो फिर से यहाँ पे कंटिन्यू होती हुई देखने को मिल सकती है अगर शेयर 70 के ऊपर सस्टेन रहता है तो। बट यहाँ पे देखिए ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो शेयर ने देखिए जो आपको ओ एफ एस, मैंने ओ एफ एस पे एक वीडियो बनाया था, आपको कहा था कि अगर डाउनफॉल में मिलता है तो ज़रूर आपको लेना चाहिए। और यहाँ पे जो ओ एफ एस का इसको तगड़ा रिस्पॉन्स मिला उसके कारण देखिए शेयर में आपको फिर से तेज़ी देखने को मिली। और देखिए मेटल इंडेक्स में जैसा मैंने आपको पहले भी कहा था कि देखिए एक काफ़ी बढ़िया रैली देखने को मिल ही रही है पहले से, और यहाँ से अब लगता है कि वापस से सेल आपको तेज़ी करता हुआ दिखाएगा और अस्सी रुपये यहाँ से मुझे लगता है जाता हुआ देखने को मिल सकता है अगर सेवेंटी का लेवल ये तोड़ता नहीं है तो। देखिए बार बार कह रहा हूँ सेवेंटी का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर सत्तर रुपये के नीचे चले जाता है और यहाँ पे आपको मार्केट में थोड़ा बहुत भी और करेक्शन देखने को मिलता है तो डेफिनेटली देखिए थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। लेकिन अगर करेक्शन में आपको ये शेयर मिलता है तो वापस से देखिए आपको ख़रीदारी करनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या हो रही है दोस्तों, बजट आने वाला है और बजट से पहले हमें नहीं लगता कि देखिए मार्केट में आपको कोई बड़ा सारा करेक्शन देखने को मिलेगा। हो सकता है ऑलमोस्ट एक दो परसेंट, तीन चार परसेंट यहाँ से कोई तो करेक्शन देखने को मिल जाए, पाँच परसेंट का। बट यहाँ से अदरवाइज देखिए काफ़ी जो अच्छी रैली देखने को मिल रही है हमें मार्केट में, वो कंटिन्यू होती हुई देखने को मिलेगी। बट अगर सेल की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ से सेल के अंदर आपको बढ़िया तेज़ी देखने को मिल सकती है अगर सेल सेवेंटी का लेवल बनाए रखता है। और seventy two point two zero जो इसका हाई बना है वो इसका एक रेजिस्टेंस के तौर पे अब देखिए काम करने वाला है। तो सेवेंटी पॉइंट टू ज़ीरो का जैसे यहाँ पे रेजिस्टेंस टूटता है तो डेफिनेटली आपको शेयर के अंदर बहुत बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी और शेयर यहाँ से आपको भागता हुआ देखने को मिलेगा। अब अगर दोस्तों बात करते हैं शेयर के टेक्निकल्स की, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना कि शेयर में आपको यहाँ पे क्या बाइंग को सेलिंग में कन्वर्ट होता हुआ देखने को मिला है। तो अगर हम देखते हैं तो शेयर में आपको आखिरी के कुछ टाइम में स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। 18 sell one buy oscillator selling दिखा रहे हैं and moving averages strong sell दिखा रहे हैं विथ ओनली वन बाय। यहाँ पे अगर आप बाइंग देखेंगे तो यहाँ तो ज़ीरो ही है और यहाँ पे वन बाय। तो देखिए ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं ख़राब संकेत है शेयर के लिए। तो वही कह रहा हूँ कि देखिए 70 का जो जोन है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है शेयर के लिए। अगर यहाँ से 70 का जोन नहीं टूटता है तो डेफिनेटली देखिए शेयर में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी, बट अगर 70 का लेवल टूट जाता है देन यहाँ पे तो देखिए दोस्तों थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी एंड देन शेयर में आपको थोड़ा सा प्रेशर बनता हुआ देखने को बन सकता है। अब अगर बेस की बात करें यानी इसके सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट दोस्तों जो स्ट्रांगली बना हुआ है वो है 67.50 का। 67.50 का एक ऐसा बेस है जो मुझे लगता है कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा शेयर को सपोर्ट कर रहा है और अगर ये यहाँ से बेस नहीं टूटेगा तो यहाँ पे आपको कोई भी गिरावट देखने को नहीं मिल सकती है और यहाँ से फिर से शेयर आपको पुल बैक दिखाएगा। बट अगर यहाँ से 67.50 का लेवल टूट जाता है देन यहाँ पे आपको थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो डाउनफॉल देखने को मिलेगा वो बेस के बाद मिलेगा और डायरेक्ट शेयर आपको सिक्सटी थ्री रुपीज़ तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे सपोर्ट की बात करें तो देखिए 65.82, 64.73 एंड देन 61.73, ये तीन सपोर्ट दे रखे, तीन स्टॉप लॉसेस दे रखे हैं। बट अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो वो है 68.82 जो क्रॉस हो चुका है, 70.73 वो भी क्रॉस हो गया था लेकिन 73.75 तक शेयर नहीं जा पाया। बट अगर हम ओवरऑल देखें तो देखिए शेयर में अभी मोमेंटम बना हुआ है तेज़ी का और यहाँ पे अगर आपको शेयर में थोड़ा बहुत भी डाउनफॉल देखने को मिलता है तो आपको देखिए सीधे सेट यहाँ पे खरीदारी की सलाह देता हूँ। तो अगर आपको बाय करना हो तो बाय करिए इसको अराउंड 67 टू 69 के बीच में। याद रखिएगा 67.5 का जो बेस है वो टूटता है तो फिर थोड़ी सी दिक्कत होगी। देन 67.5 के आसपास आप इसको खरीदिए और अगर 69 तक 67.5 से 69 के बीच में खरीदिए। यहाँ से आपको जो टारगेट रखना है वो रखना है यहाँ से दोस्तों 75 का, और जो स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है वो करना है यहाँ से आपको अगर 67.5 के आसपास खरीदते हैं देन 67 का। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी तो करिएगा। Thank you friends for watching this video.